Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, एक से सत्तर तक की कितने प्रतिशत संख्याओं के वर्ग के अंत में एक आता है। ठीक है दोस्तों, कहने का मतलब यह है एक से लेकर सत्तर तक ऐसी कितनी संख्याएं हैं यदि हम उनका वर्ग करेंगे तो लास्ट में एक आएगा। ठीक है दोस्तों, संख्या तो फाइंड हो जाएंगी लेकिन पूछा क्या गया है प्रतिशत में। तो सबसे पहले संख्या फाइंड कर लेते हैं जिनके वर्ग करने पर एक आता है। तो एक का वर्ग करेंगे तो एक आएगा, नौ का वर्ग करेंगे तब भी एक आएगा, नौ एक इक्यासी होता है, ग्यारह का वर्ग करेंगे तब भी एक आएगा, उन्नीस का करेंगे तब भी आएगा। तो दोस्तों ये जो वर्ग आता है, एक जो आता है एक या नौ के लास्ट में ही आता है। तो इक्कीस का करेंगे तब भी एक आएगा और उनतीस का करेंगे तब भी एक आएगा, इकतीस का करने पर आएगा, उनतालीस का करने पर आएगा, फोर्टी वन का करने पर आएगा, फोर्टी नाइन का भी करने पर आएगा, फिफ्टी वन का करने पर आएगा, फिफ्टी नाइन का करने पर आएगा और देखिए सिक्सटी वन करने पर आएगा और सिक्सटी नाइन का करने पर आएगा। सत्तर तक पूछा है ना दोस्तों, तो हमने सिक्सटी नाइन तक कर लिया। अब आगे करेंगे तो सेवेंटी वन हो जाएगा, इसलिए सत्तर तक पूछा गया है। तो इन संख्याओं को फाइंड कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, टोटल कितनी संख्या दोस्तों, चौदह संख्याएं हैं। ठीक है, एक से लेकर सत्तर तक चौदह संख्याएं हैं जिनका वर्ग करने पर लास्ट में एक आएगा। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई। अब देखिए पूछा क्या गया आपसे, संख्या नहीं पूछा कितनी है, आपसे पूछा गया है प्रतिशत में। तो आपको चौदह संख्याओं का प्रतिशत निकालना है। तो प्रतिशत निकालने के लिए क्या करेंगे, इस चौदह में टोटल संख्या कितनी है सत्तर से भाग दे दीजिए। ठीक है, और प्रतिशत के लिए क्या करेंगे, इंटू हंड्रेड, बस आपका आंसर आ जाएगा। देखिए एक जीरो से आप एक जीरो कटा लेंगे, सात दूनी चौदह होता है, इधर लग दीजिए सात दूनी चौदह, जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो ये क्या हो जाएगा बीस, सात से चौदह को काटेंगे दो बारी कट जाएगा, दो का मल्टीप्लाई दस में करेंगे तो बीस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो आपका कितना आंसर है बीस परसेंट। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन में कोई भी डाउट दोस्तों नहीं बचा होगा। चौदह संख्या है टोटल, टोटल संख्या से भाग दीजिए इंटू हंड्रेड। ठीक है, जीरो से जीरो क्या है, सात से चौदह काटेंगे दो बारी कटेगा, दो का दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो बीस परसेंट हो जाएगा। तो कितनी संख्या दोस्तों, बीस परसेंट संख्याएं हैं। उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आप बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों समझ गए होंगे। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, किसी परीक्षा में ए तथा बी अधिकतम अंकों का साठ परसेंट तथा तीस परसेंट अंक प्राप्त करते हैं, इनके प्राप्तांकों का योग सात सौ तिरासी है, तो परीक्षा में पूर्णांक कितने हैं। ठीक है दोस्तों, पूर्णांक आपसे पूछा गया है। ठीक है दोस्तों, देखिए ए और बी है, ए कितना प्राप्त करता है साठ परसेंट प्राप्त करता है और बी कितना प्राप्त करता है तीस परसेंट। ठीक है दोस्तों, और टोटल इनका योग दिया गया है आपको सात सौ तिरासी। ठीक है दोस्तों, सात सौ तिरासी दिया गया है। आप देखिए, ए साठ परसेंट प्राप्त करता है, बी तीस परसेंट प्राप्त करता है, और टोटल मतलब पैंसठ में परसेंट में तो आपको दे रखा है साठ और तीस, और आपको योग कितना दे रखा है अंकों में सात सौ तिरासी। इनको यदि हम प्लस कर दें, साठ और तीस परसेंट को प्लस करेंगे, इन दोनों का योग कितना दे रखा है आपको सात सौ तिरासी दे रखा है। ठीक है दोस्तों, तो ये इसके बराबर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? ठीक है, ये इसके बराबर हो जाएगा। तो क्या करना है, साठ और तीस कितना हो गया नब्बे, नब्बे से क्या करेंगे इसमें भाग दे दीजिए, इंटू कर दीजिए हंड्रेड, बस आपका आंसर आ गया। ठीक है, अब देखिए एक जीरो से आप यहाँ पर एक जीरो काट देंगे, नौ से से कटा लीजिए। ठीक है, ये हो जाएगा नौ अट्ठे बहत्तर कट जाएगा, छः बचेगा तिरसठ हो जाएगा, तो नौ सत्ते तिरसठ, कितनी बारी कट गया सतासी बार कट गया। अब सतासी का दस में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा एक जीरो पड़ जाएगा, मतलब कितना हो जाएगा आठ सात और एक जीरो, यही क्या है दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा आठ सौ सत्तर। तो पूर्णांक के कितने हैं, पूर्णांक है दोस्तों टोटल आठ सौ सत्तर। ठीक है दोस्तों, आप देखिए फिर से समझ लीजिए, आपको साठ परसेंट और तीस परसेंट दे रखा है, लेकिन इन दोनों का योग कितना दे रखा है अंकों में सात सौ तिरासी दे रखा है, परसेंट में साठ और तीस है, अंकों में सात सौ तिरासी है, तो आप इनका भी योग करके इसमें डिवाइड दे दीजिए, योग करके डिवाइड देंगे इंटू हंड्रेड कर दीजिए, बस आपका आंसर आ जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी दोस्तों आप बहुत ही अच्छे तरीके से समझ के होंगे। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक छात्र को परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 40 परसेंट अंक लाने थे। कितने लाने थे दोस्तों? 40 परसेंट अंक लाने थे पास होने के लिए। ठीक है, 40 परसेंट अंक लाने थे। उसने 178 अंक प्राप्त किए तथा 22 अंकों से अनुत्तीर्ण हो गया। देखिए 40 परसेंट अंक चाहिए थे पास होने के लिए, लेकिन उसने कितने प्राप्त किए? 178 प्राप्त किए। कितने प्राप्त किए उसने? 178, और 22 अंकों से फेल हो गया। अनुत्तीर्ण का मतलब क्या है? फेल हो गया। तो हम क्या करें, 178 में यदि इस 22 को प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा? फेल नहीं होगा, पास हो जाएगा। यदि उसे 178 की जगह ये 22 अंक और मिल जाते तो फेल नहीं होता, पास हो जाता। अब वो पास हो जाता तो क्या हो जाता, उसे 40 परसेंट अंक प्राप्त हो जाते। तो ये 40 परसेंट किसके बराबर हुआ? एक इसके बराबर हुआ। उसे 40 परसेंट अंक चाहिए थे प्राप्त होने के लिए, पास होने के लिए। 178 प्राप्त किए और 22 से फेल हो गया। यदि ये 22 और इसको मिल जाते तो ये पास हो जाता। ठीक है दोस्तों, पास हो जाता। कितने से? 40 परसेंट से पास हो जाता। ठीक है दोस्तों, आप देखिए ये 40 परसेंट है, इसको यदि हम प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा? 200 हो जाएगा। तो इस 40 से 200 में कर देंगे डिवाइड, ठीक है, इंटू क्या कर देंगे 100, बस आपका आंसर आ जाएगा। एक जीरो से यहाँ पर एक जीरो कटा दीजिए, चार से, से कटा देंगे, पाँच बार जाएगा, पाँच का दस में सौ में मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा पाँच सौ।
ऑप्शन नंबर बी दोस्तों आपका सही हो जाएगा। ज़्यादा मुश्किल सवाल नहीं है दोस्तों, चुटकियों में सॉल्व हो जाते हैं यदि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो। ठीक है, चालीस परसेंट अंक चाहिए थे पास होने के लिए, लेकिन उसने अंक कितने प्राप्त किए, एक सौ अठहत्तर, और बाईस से फेल हो गया। यदि ये बाईस अंक और इसे मिल जाते तो ये फेल नहीं होता दोस्तों, पास हो जाता। पास हो जाता कितने से, चालीस परसेंट से, क्योंकि ये इसके बराबर हुआ। ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन भी आपकी समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, चीनी तथा पानी के 12 लीटर घोल में 4 परसेंट चीनी है। घोल को गर्म करके वाष्प द्वारा 2 लीटर पानी उड़ा दिए जाने पर शेष कितने प्रतिशत चीनी है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। देखिए टोटल कितना है, 12 दे रखा है। टोटल कितना दे रखा है, 12, और चीनी कितनी दे रखी है, चार परसेंट। टोटल घोल आपके पास 12 लीटर है, चीनी है उसमें बारह चार परसेंट। ठीक है दोस्तों, आप देखिए इसमें पूछा गया है घोल को गर्म करके बाष्प द्वारा 2 लीटर पानी उड़ा दिया जाता है, तो टोटल में से 2 लीटर उड़ जाएगा तो कितना बचेगा, 10 बचेगा। ठीक है दोस्तों, उड़ा दिए जाने पर टोटल कितना बचेगा, 10 बचेगा। उसमें फिर कितना पूछा पूछा चीनी की मात्रा उसमें पूछी गई है। ठीक है दोस्तों, कितने परसेंट चीनी है, तो हमें नहीं पता है कितने परसेंट है, तो उसे एक्स परसेंट मान लेते हैं। ठीक है दोस्तों, टोटल 12 लीटर थी, उसमें चार परसेंट चीनी थी। अब टोटल कितना हो गया, दो, दो लीटर उड़ाने के बाद दस बचा, उसमें चीनी की मात्रा पूछा गया है। तो देखिए परसेंट से ये परसेंट कट जाएगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ तक बात समझ में आएगी। ये हो जाएगा बारह चौक अड़तालीस हो जाएगा, इधर अड़तालीस हो गया, इधर कितना हो गया दोस्तों, ये टेन एक्स हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए टेन एक्स बराबर अड़तालीस हो जाएगा, इसे इधर लिख लो चाहे इधर लिख लो, एक ही बात है। टेन से इसमें डिवाइड हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, टेन से इसमें डिवाइड कर देंगे तो देखिए एक जीरो है यहाँ पर, तो एक जीरो के बाद यहाँ पर पॉइंट लग जाएगा, तो फोर पॉइंट एट एक्स का मान कितना जाएगा दोस्तों, फोर पॉइंट एट, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो चीनी की मात्रा कितनी है, four point eight, option number C दोस्तों आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, जिसकी समझ में नहीं आया है कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। टोटल घोल 12 लीटर है, उसमें चार परसेंट चीनी है, दो लीटर उड़ा देंगे उसमें तो दस लीटर बचेगा, फिर उसमें चीनी की मात्रा कितनी ये पूछा जाएगा। ठीक है, तो परसेंट से परसेंट के अंदर बारह चौक अड़तालीस होता है, ये टेन एक्स हो जाए, टेन एक्स इधर लिख लेंगे। ठीक है दोस्तों, और इस अड़तालीस को इधर लिख लेंगे, तो दस से इसमें डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो दस से इसमें डिवाइड हो जाएगा तो कितनी बार जाएगा, फोर पॉइंट एट बारी जाएगा, तो एक्स का मान कितना जाएगा, फोर पॉइंट एट चीनी है। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, तीन लीटर चीनी के घोल में, तीन लीटर चीनी घोल में चालीस परसेंट चीनी है, टोटल घोल कितना है दोस्तों, तीन है, चीनी की मात्रा कितनी है, चालीस परसेंट। ठीक है दोस्तों, इस घोल में एक लीटर पानी मिलाए जाने पर, देखिए टोटल पहले कितना था, तीन, उसमें एक लीटर पानी और मिला देंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा। ठीक है, पानी मिलाए जाने पर नए घोल में कितने परसेंट चीनी है, नहीं पता है कितने परसेंट है, तो एक्स परसेंट मान लेते हैं। ठीक है, परसेंट से देखिए यहाँ पर परसेंट कट जाएगा, इनका मल्टीप्लाई हो जाएगा, कितना हो जाएगा इधर, ये हो जाएगा एक सौ बीस, इधर कितना हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा। इस फोर एक्स को इधर लिख सकते हैं और इस एक सौ बीस को आप इधर लिख दीजिए। ठीक है दोस्तों, तो x बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ बीस बटे का चार से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, चार से, से जब डिवाइड करेंगे चार तिहाई चार तिहाई बारह और एक ही जीरो, मतलब तीस परसेंट क्या हो जाएगा दोस्तों आपका आंसर हो जाएगा। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, तीस परसेंट। ऑप्शन नंबर सी दोस्तों आपका सही हो जाएगा। तो नए घोल में कितने परसेंट चीनी है, तीस परसेंट चीनी है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपकी समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा।